दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Onlytopstudy चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily current affair quiz में आज हम देखने वाले हैं 15 अक्टूबर की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily current affair quiz में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। देखिए दोस्तों, सबसे कम समय में सबसे ज़्यादा करंट अफेयर आपको regular basis Onlytopstudy channel पर मिल जाती है। अगर आप इस वीडियो का और बाकी की सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लेना। नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को भी ऑन रखिएगा ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। मास्टर PDF Download करने के लिए आप हमारी वेबसाइट या फिर व्हाट्सअप नंबर पर विजिट कर सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले क्वेश्चन ऑफ the day का आंसर बताइएगा। भारत का सबसे छोटा राज्य दोस्तों कौन सा है? तो इसका आंसर आपको वीडियो के एंड में मिल जाएगा। तो अभी आप आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, हाल ही में किस देश में Google play point programme launch हुआ है? तो अगर आपको आंसर पता है दोस्तों फटाफट कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों भारत, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में तेमसुला आओ का निधन हुआ है, वे कौन थी? तो देखिए दूसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा, ये थी दोस्तों एक लेखिका, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी रहेगा। दोस्तों तीसरा क्वेश्चन आता है, हाल ही में वर्ल्ड बैंक ने किस राज्य में सॉल्ट परियोजना के लिए 250 मिलियन का ऋण दिया है? तो ये किस राज्य को दिया गया है दोस्तों? बिल्कुल इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा आंध्र प्रदेश, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा भाई क्वेश्चन नंबर थ्री का। दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर आता है, गाम्बिया में बच्चों की मौत पर डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट की जांच के लिए सरकार ने किसकी अध्यक्षता में विशेषज्ञ समिति गठित की है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल यहाँ पर जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों डॉक्टर वाई के गुप्ता, ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 के समापन समारोह की अध्यक्षता किसने की? और देखिए अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है, कंटेंट पसंद आता है या पढ़ाने का तरीका पसंद आता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने के बाद में अपने हर एक दोस्त को हर एक ग्रुप में ज़रूर शेयर कर दिया करें, ठीक है, क्योंकि बहुत ही छोटी सी वीडियो होती है दोस्तों और पूरी इन्फॉर्मेशन से भरी हुई होती है, ठीक है। पांचवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? जगदीप धनखड़ जी, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फाइव का। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, हिमाचल प्रदेश के ऊना जिले में किसने भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि ट्रिपल I T राष्ट्र को समर्पित किया है?
तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल नरेंद्र मोदी जी ने, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में किस देश में महात्मा गांधी के जीवन पर समर्पित गांधी संग्रहालय खोला गया है? तो सातवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल दोस्तों अमेरिका में। और ये देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में भारतीय नौसेना ने कहा अपतटीय सुरक्षा अभ्यास प्रस्थान का आयोजन किया है? तो आठवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दोस्तों आंध्र प्रदेश राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एट का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में जारी सी आर आई इंडेक्स में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? दोस्तों सी आर आई की फुल फॉर्म क्या है, सबसे पहले तो यही जान लीजिए। इसकी फुल फॉर्म होती है दोस्तों कमिटमेंट टू रिड्यूस इनइक्वालिटी, ठीक है। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों कौन शीर्ष पर रहा है? राइट आंसर दोस्तों नॉर्वे हो जाएगा, ये पहले स्थान पर रहा है। अगर बात की जाए दूसरे स्थान की तो जर्मनी दोस्तों दूसरे स्थान पर रहा है और तीसरे स्थान पर दोस्तों यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया रहा है। तो आपके मन में आ रहा होगा कि भारत की रैंक क्या रही है, तो भारत की रैंक दोस्तों इसमें एक सौ तेईसवीं रही है, ठीक है, 123। तो ये आपको याद रखना है। ऑलराइट, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की निदेशक कौन बनी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल मृणालिनी श्रीवास्तव दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर जो है आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, प्रत्येक वर्ष विश्व मानक दिवस किस दिन मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? चौदह अक्टूबर को, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों में सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी का पुरस्कार किसने जीता है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, हसिका रामचंद्र, यानी कि दोस्तों डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री एल्बर्ट पाहिमी पाडके ने इस्तीफा दिया है? तो दोस्तों ये किस देश के प्रधानमंत्री थे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चाड के, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिमाचल प्रदेश के किस जिले में बल्क ड्रग पार्क की आधारशिला रखी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई ये। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा?
बिल्कुल सही है, हिमाचल प्रदेश का दोस्तों ऊना जिला पड़ता है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 14 का। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस देश ने सफलतापूर्वक पहली और वेधशाला क्वाफू वन लॉन्च की है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये दोस्तों की है चीन ने, यानी कि राइट आंसर सी रहेगा क्वेश्चन नंबर 15 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, कैबिनेट ने कितने वर्षों के लिए पीएम डिवाइन योजना को मंजूरी दी है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? 4 वर्षों के लिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लेना। इस प्रकार के क्वेश्चंस एग्जाम में 100% पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, कोल इंडिया लिमिटेड किस राज्य में 1190 मेगावाट की सौर ऊर्जा परियोजना स्थापित करेगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल दोस्तों राजस्थान राइट आंसर रहेगा, यानी कि option A is the right answer. अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में कौन एक दिन के लिए भारत में यूके की उच्चायुक्त बनी है? <clears throat> तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? जागृति यादव, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 18 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, 36वें राष्ट्रीय खेलों में सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार किसने जीता है? और देखिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो के एंड में देनी है दोस्तों आज, तो प्लीज़ पूरी वीडियो को ध्यान से देखते रहिए, ठीक है। एंड में जाके कुछ इंपॉर्टेंट आपको मैं देने वाला हूँ। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल साजन प्रकाश दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, पाकिस्तान किस देश द्वारा आयोजित एससीओ आतंकवाद विरोधी अभ्यास में भाग लेगा? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा भारत, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। देखिए अब मैं आपसे बात करूंगा homework question of the day और रिवीजन क्वेश्चन के बारे में। तो सबसे पहले तो आप होमवर्क वाला जो क्वेश्चन है इसका आंसर बता दीजिए। टेली मानस पहल किस स्वास्थ्य सेवा से जुड़ी हुई है? इसका आंसर सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। इसका आंसर मैं आपको दोस्तों कल की वीडियो में बताऊंगा फिर, ठीक है। रिवीजन क्वेश्चन ये हमारा कल की वीडियो से है, इसका आंसर भी सभी बच्चों को पता होना चाहिए। जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं दोस्तों? इसका आंसर फटाफट से सारे स्टूडेंट बता दीजिए। क्वेश्चन ऑफ द डे जो कि आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे दोस्तों, भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? ये आप लोगों ने बता ही दिया होगा कमेंट बॉक्स में सभी ने। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर दोस्तों जो पूछा गया ना सबसे छोटा राज्य, वो क्षेत्रफल के हिसाब से, अगर जनसंख्या के हिसाब से पूछा जाता तो उसमें मेंशन होता, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा दोस्तों गोवा। अगर पूछा जाए कि सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है तो वो आपका दोस्तों सिक्किम हो जाएगा, ठीक है।
तो जनसंख्या के हिसाब से सिक्किम और एरिया के हिसाब से गोवा, ये दोनों इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था कि भारत की T twenty world cup team में किस गेंदबाज को शामिल किया गया है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा उपरोक्त सभी को, तो ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि एक हमारा नया चैनल है जीएस टॉक करके, उस चैनल पे आपको सारी जो डेली में, अ, दोस्तों इम्पोर्टेंट करंट न्यूज़ बनती है वो सारी आपको उस चैनल पर मिल जाएगी और बहुत ही शॉर्ट वीडियो में और बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करके दोस्तों आपको उसमें चीज़ें मिल जाती है। उस चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो एक बार जा कर के विजिट करिए। अच्छा लगे दो चार वीडियो देखिएगा, अच्छा लगे तो उस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लेना भाई, ठीक है। और अगर आपको कोई भी मास्टर PDF Download करनी है तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर या फिर वेबसाइट पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे से सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिलनी स्टार्ट हो जाएगी इस चैनल से। और दोस्तों वीडियो को लाइक करना मत भूला करें। मिलते हैं कल की वीडियो में। Thank you so much, bye bye everyone, take care.